नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय सतत शिक्षा विधालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम पोषण एवं बाल देखभाल में सर्टिफिकेट CNCC CNCC एक समुदाय के लिए पोषण BLOC के दो पोषण की मूलभूत अवधारणाएँ। इकाई चार सूक्ष्म पोषक तत्वी विटामिन। चार दशमलव एक प्रस्तावना। खंड एक में आपने स्थूल पोषक तत्वों के कार्य, खाद्य स्रोत तथा शरीर में उनके उपयोग के बारे में पढ़ा। अब हम इस इकाई में सूक्ष्म पोषक तत्वों पर विचार करेंगे। आइए इन तत्वों का अध्ययन विटामिन के अध्ययन से शुरू करें। विटामिन शब्द में प्रयुक्त विटा का अर्थ जीवन है। वास्तव में विटामिन हमारे जीवन तथा स्वास्थ्य के लिए अति आवश्यक है। विटामिन चयापचय का नियंत्रण, शरीर की वृद्धि व रखरखाव तथा बीमारियों से बचाव करते हैं। इन सभी कार्यों की विस्तृत जानकारी इस इकाई में दी गई है। कार्बोज, वसा तथा प्रोटीन की भांति विटामिन भी कार्बनिक यौगिक है, परंतु इन पोषक तत्वों के समान ये भोजन में अधिक मात्रा में नहीं पाए जाते हैं। इसका अर्थ यह नहीं है कि शरीर के लिए विटामिन की आवश्यकता की पूर्ति विटामिन की गोलियाँ खाकर की जा सकती है। अर्थात उचित प्रकार का भोजन खाने से हमारी शारीरिक आवश्यकताओं की आसानी से पूर्ति की जा सकती है। कुछ विटामिन जल में घुलनशील होते हैं तथा अन्य वसा में। इस आधार पर विटामिनों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया गया है: जल विलेय विटामिन, वाटर सोल्यूबल vitamins तथा वसा विलेय विटामिन, फैट सोल्यूबल vitamins. इस इकाई में इन वर्गों के अंतर्गत आने वाले विटामिनों का परिचय दिया गया है। इसके साथ ही साथ इनके कार्य, खाद्य स्रोत तथा शरीर में इनके अवशोषण की प्रक्रिया की जानकारी भी दी गई है। उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप टाइम्स जल विलेय तथा वसा विलेय विटामिन में अंतर स्पष्ट कर सकेंगे। टाइम्स प्रत्येक विटामिन के खाद्य स्रोत को पहचान सकेंगे। एक प्रत्येक विटामिन के अवशोषण की प्रक्रिया को बता सकेंगे और शरीर में प्रत्येक विटामिन की महत्ता बता सकेंगे। चार दो वसा विलेय विटामिन। Vitamin A, D, E तथा के वसा विलेय विटामिन है। आता यह विटामिन वसायुक्त खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं। वसा विलेय विटामिन के बारे में दिलचस्प तथ्य यह है कि अपना विशिष्ट कार्य करने के पश्चात इन विटामिनों की अतिरिक्त मात्रा शरीर में संग्रहित हो जाती है। आइए अब प्रत्येक विटामिन के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त करें। चार दशमलव दो एक vitamin A. Vitamin A या रेटिनॉल केवल पशुजन्य खाद्य पदार्थों से ही प्राप्त होता है। पशुजन्य खाद्य पदार्थ जैसे दूध, मक्खन, टाइम्स घी, अंडा, मछली तथा कलेजी vitamin ए के अच्छे स्रोत हैं। हेलीबट, कॉड तथा शार्क मछली का यकृत तेल, लिवर ऑयल, vitamin ए के सबसे अच्छे स्रोत हैं। वानस्पतिक खाद्य पदार्थों में रेटिनॉल नहीं होता बल्कि इनमें कुछ पीले तथा लाल रंग के वर्णक पिगमेंट पाए जाते हैं। इन वर्णकों को कैरोटीनॉइड कैरोटीनॉइड कहते हैं। शरीर में कैरोटीनॉइड वर्णक रेटिनॉल में परिवर्तित हो जाते हैं, इसलिए इन कैरोटीनॉइड वर्णकों को रेटिनॉल का पूर्वगामी रूप प्रिकर्सर कहते हैं। पूर्वगामी रूप से तात्पर्य है कि वह तत्व जो शरीर में विटामिन के रूप में परिवर्तित हो सके। बीटा कैरोटीन वनस्पतिजन्य खाद्य पदार्थों में सबसे अधिक पाया जाने वाला कैरोटीनॉइड है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है, सब्जियों तथा फलों का पीला व लाल रंग इसी कैरोटीनॉइड वर्णक के कारण होता है। पके हुए फल जैसे आम, पपीता तथा लाल व पीली सब्जियों जैसे गाजर तथा सीताफल में बीटा कैरोटीन काफी मात्रा में पाया जाता है। हरी पत्तेदार सब्जियों में भी कैरोटीनॉइड वर्णक होता है, परंतु इनका पीला लाल रंग एक अन्य हरे रंग के वर्णक जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, से ढक जाता है, इसलिए इनका रंग हरा होता है। हरे पत्ते वाली सब्जियां जैसे पालक, सरसों तथा मेथी की पत्तियां बीटा कैरोटीन के बहुत ही उत्तम स्रोत हैं। आप जानते हैं कि पशुजन्य पदार्थ महंगे होते हैं। इसी कारण अधिकतर भारतीय vitamin ए की आवश्यकता पूरी करने के लिए पर्याप्त मात्रा में पशुजन्य खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं कर पाते। इसलिए वे अपनी vitamin ए की आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए वानस्पतिक खाद्य पदार्थों पर निर्भर रहते हैं। परंतु जैसा कि आपको मालूम है, वानस्पतिक खाद्य पदार्थों में रेटिनॉल नहीं पाया जाता है, इसके स्थान पर बीटा कैरोटीन पाया जाता है। कुल अवशोषित बीटा कैराटीन का आधा भाग ही रेटिनॉल में बदलता है। आता उन लोगों को जो कि कम मात्रा में पशुजन्य पदार्थ खाते हैं।
वनस्पतिजन्य खाद्य पदार्थों जैसे हरी पत्तेदार सब्जियों तथा फलों, जिनमें काफी मात्रा में कैरोटीन हो, का पर्याप्त मात्रा में सेवन करना चाहिए। अवशोषण तथा संग्रह आप पढ़ चुके हैं कि vitamin A रेटिनॉल या कैरोटीन के रूप में शरीर द्वारा ग्रहण किया जाता है। आंत की कोशिकाओं में अवशोषण के बाद रेटिनॉल कुछ वसा कणों जिनको काइलोमाइक्रोन काइलोमाइक्रोन कहते हैं, के साथ जुड़ जाता है और रक्त में प्रवेश करता है। अब प्रश्न यह उठता है कि शरीर द्वारा ग्रहण किए गए कैरोटीन का क्या होता है? कैरोटीन रेटिनॉल की भांति ही शरीर में अवशोषित होता है। अवशोषित कैरोटीन का अधिकांश भाग छोटी आंत की कोशिकाओं में ही रेटिनॉल में परिवर्तित हो जाता है। अवशोषण के बाद रेटिनॉल उसी रूप में अवशोषित या कैरोटीन से निर्मित काइलोमाइक्रोन के रूप में रक्त द्वारा यकृत तक लाया जाता है। कुल अवशोषित विटामिन की मात्रा का लगभग 90 प्रतिशत भाग यकृत में संग्रहित हो जाता है तथा शेष 10 प्रतिशत भाग अन्य अंगों तथा ग्रंथियों जैसे गुर्दे, फेफड़े, अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रेनल ग्लैंड में चला जाता है। वसा में घुलनशील होने के कारण पित्तरस तथा वसा vitamin A के अवशोषण में बहुत मदद करते हैं। इसके अतिरिक्त प्रोटीन vitamin A को यकृत से अन्य ऊतकों तक ले जाने में मदद करता है। कार्य शरीर में vitamin A के क्या कार्य है? इस विशिष्ट तत्व के निम्नलिखित तीन मुख्य कार्य है। एक, सामान्य दृष्टि बनाए रखना। सामान्य दृष्टि के लिए vitamin A अति आवश्यक है। इस कार्य को समझने के लिए आइए पहले आंख की संरचना को जानें। चित्र चार दशमलव एक में आंख का चित्र दिखाया गया है। इसे ध्यान से देखिए। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। इसमें दृष्टिपटल या रेटिना का पता लगाइए। दृष्टिपटल में दो प्रकार की कोशिकाएं होती है, छड़ रॉड्स तथा शंकु कोन्स। दोनों ही प्रकार की कोशिकाएं प्रकाश में परिवर्तन के प्रति संवेदनशील होती है, परंतु इनकी क्रियाओं व कार्यों में भिन्नता होती है। छड़ मंद प्रकाश डिम लाइट के प्रति तथा शंकु दीप्त प्रकाश ब्राइट लाइट के प्रति संवेदनशील होती है। आइए छड़ कोशिकाओं के बारे में विस्तार से पढ़ें। छड़ कोशिकाओं में एक वर्णक होता है जिसे रोडोप्सिन रोडोप्सिन कहते हैं।
शरीर में रोडोप्सिन प्रोटीन तथा vitamin a के एक विशेष रूप रेटिनॉल के मिलने से बनता है। यह आँख को प्रकाश के परिवर्तन के प्रति अनुकूल बनाने में मदद करता है। रोडोप्सिन की विशेषता यह है कि यह दीप्त प्रकाश में अपने अवयवों में टूट जाता है और कम मंद प्रकाश में ये अवयव vitamin a तथा प्रोटीन फिर मिल जाते हैं और रोडोप्सिन पुनः उत्पन्न हो जाता है। आइए अब देखें कि सामान्य दृष्टि बनाए रखने में रोडोप्सिन किस प्रकार महत्वपूर्ण है। रोडोप्सिन वास्तव में मंद प्रकाश में देखने में मदद करता है। रोडोप्सिन के इस कार्य को समझने के लिए इस स्थिति पर विचार कीजिए। जब आप तेज प्रकाश वाले कमरे से कम रोशनी वाले कमरे में जाते हैं तो कैसा महसूस करते हैं? टाइम्स निश्चित रूप से आप थोड़ी देर के लिए कुछ देख नहीं पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसका कारण है कि रोडोप्सिन दीप्त प्रकाश में अपने अवयवों प्रोटीन व vitamin a में बदल जाता है, जिसके फलस्वरूप वह अपना कार्य नहीं कर पाता। फिर हम कम प्रकाश में कैसे देख पाते हैं? कम प्रकाश में रोडोप्सिन अपने अवयवों के मिलने से पुनः उत्पन्न हो जाता है। यदि आप इन घटनाओं पर ध्यान दें तो पाएंगे कि रोडोप्सिन पहले अपने अवयवों में टूट जाता है और तत्पश्चात पुनः उत्पन्न हो जाता है। चयापचय में यह एक चक्र का उदाहरण है और चाक्षुष चक्र विजुअल साइकिल कहलाता है। चित्र चार दशमलव दो। चित्र चार दशमलव दो चाक्षुष चक्र का सरलीकृत रूप। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। दो, वृद्धि में सहायक vitamin a हड्डियों तथा कोमल ऊतकों की वृद्धि के लिए अति आवश्यक है, परंतु शारीरिक वृद्धि में वास्तव में इसका क्या योगदान है, ये अभी तक ज्ञात नहीं हो सका है। इस क्षेत्र में हुए अनुसंधानों से ज्ञात हुआ है कि शरीर में vitamin a की कमी होने पर हड्डियां पूरी तरह नहीं बढ़ पाती है तथा सारे शरीर की वृद्धि इससे प्रभावित होती है। तीन, बीमारियों से बचाव। एपिथेलियमी ऊतकों एपिथेलियल टिश्यूज को नम, आर्द्र तथा स्वस्थ बनाए रखने में vitamin a की महत्वपूर्ण भूमिका है। एपिथेलियमी ऊतकों के कुछ उदाहरण हैं त्वचा, आँख, आंतों व फेफड़ों जैसे अंगों की आंतरिक सतह। vitamin a की अनुपस्थिति में एपिथेलियमी ऊतक शुष्क हो जाते हैं तथा त्वचा, पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट व फेफड़ों की आंतरिक दीवारों पर दरारें पड़ जाती है।
इससे हमारे शरीर में जीवाणु आसानी से प्रवेश कर जाते हैं तथा बहुत सी बीमारियाँ जैसे अतिसार, श्वसन व आंखों का संक्रमण आदि हो सकते हैं। इस क्षेत्र में हुए अनुसंधानों द्वारा इस तथ्य की पुष्टि हुई है। इन्हीं अनुसंधानों से यह भी ज्ञात हुआ है कि बच्चों में सामान्य बीमारियों की रोकथाम में vitamin ए की महत्वपूर्ण भूमिका है। शिशुओं तथा बच्चों के शरीर में vitamin ए की मात्रा कम होने पर उन्हें संक्रामक बीमारियाँ लग जाती हैं और अगर यह बीमारियाँ गंभीर रूप धारण कर ले तो मृत्यु तक हो सकती है। यही कारण है कि बच्चों की मृत्यु दर vitamin ए की कमी से संबंधित है। चार दशमलव दो दो vitamin D. Vitamin D शरीर द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में त्वचा के नीचे उपस्थित एक पदार्थ से बनता है। अतः इसको सनशाइन विटामिन सनशाइन विटामिन भी कहते हैं। इसलिए vitamin d की आवश्यकता की पूर्ति के लिए हमें भोजन पर आश्रित रहने की आवश्यकता नहीं होती। धूप ग्रहण करना exposure to sunlight vitamin D प्राप्त करने का सबसे आसान उपाय है। आइए देखें किन खाद्य पदार्थों से vitamin d प्राप्त हो सकता है। पशुजन्य खाद्य पदार्थों जैसे अंडा, कलेजी तथा मक्खन में vitamin d प्रचुर मात्रा में होता है। मछली का यकृत तेल vitamin d का सबसे अच्छा स्रोत है। आम प्रयोग में लाए जाने वाले वानस्पतिक पदार्थों में vitamin d नहीं होता है। अवशोषण तथा संग्रह भोजन में उपस्थित vitamin d वसा के साथ छोटी आंत में अवशोषित हो जाता है। vitamin d के सुचारू रूप से अवशोषण के लिए पित्तरस अति आवश्यक है। अवशोषण के बाद vitamin d काइलोमाइक्रोन का हिस्सा बनकर रक्त में मिल जाता है। त्वचा में धूप के प्रभाव से निर्मित vitamin d भी रक्त में मिल जाता है। इस प्रकार दोनों स्रोतों से प्राप्त vitamin d यकृत में पहुंच जाता है। इसका कुछ भाग यकृत में संग्रहित हो जाता है तथा शेष भाग रक्त द्वारा शरीर के विभिन्न ऊतकों में चला जाता है। कार्य आपने शायद सुना होगा कि vitamin d हड्डियों को मजबूत व स्वस्थ बनाता है। यह पूर्णतया सही है। vitamin d इस कार्य में किस प्रकार सहायक होता है, आइए पढ़ें। कुछ खनिज लवण जैसे कैल्शियम तथा फास्फोरस हड्डियों में निक्षेपित डिपॉजिट हो जाते हैं तथा हड्डियों को मजबूत तथा सख्त बनाते हैं।
हड्डियों में खनिज लवणों के निक्षेपण की प्रक्रिया को खनिजन मिनरलाइजेशन कहते हैं। vitamin डी खनिजन की प्रक्रिया में दो प्रकार से सहायता करता है। आई कैल्शियम तथा फास्फोरस के अवशोषण में सहायता तथा आई हड्डियों में कैल्शियम तथा फास्फोरस के निक्षेपण में सहायता। बोध प्रश्न एक। एक कैरोटिनॉइड क्या होते हैं? बीटा कैरोटीन के अच्छे स्रोतों की सूची बनाइए। दो नीचे लिखे वाक्यों में सही गलत का चुनाव कीजिए। गलत वाक्यों को सही कीजिए। क vitamin a तथा डी के प्रभावकारी अवशोषण के लिए पित्तरस आवश्यक है। सही गलत। ख vitamin डी की आवश्यकता मुख्य रूप से खाद्य पदार्थों से पूर्ण होती है। सही गलत। ग vitamin a एपिथेलियमी ऊतकों को शुष्क रखता है। सही गलत। घ दृष्टिपटल की छड़ कोशिकाएं मंद प्रकाश के प्रति संवेदनशील होती है। सही गलत। न vitamin डी को सनशाइन विटामिन भी कहा जाता है। सही गलत। चार फरवरी 2003 vitamin E vitamin E लगभग सभी खाद्य पदार्थों में पाया जाता है। वनस्पति तेल जैसे सोयाबीन तेल, मूंगफली का तेल, बिनौला तेल, कॉटनसीड ऑयल, कुसुम तेल, सैफ्लावर ऑयल आदि vitamin ई के अच्छे स्रोत हैं। vitamin e के अन्य अच्छे स्रोत साबुत अनाज, गहरी हरी पत्तेदार सब्जियां, दालें तथा गिरीदार फल व तिलहन है। कुछ पशुजन्य खाद्य पदार्थों जैसे अंडे की जर्दी, मक्खन, कलेजी आदि में कुछ मात्रा में vitamin ई होता है। अवशोषण तथा संग्रह अन्य वसा विलेय विटामिनों की भांति vitamin ई के अवशोषण के लिए भी वसा तथा पित्तरस की आवश्यक होती है। छोटी आंत के ऊपरी भाग में अवशोषण के बाद vitamin ई काइलोमाइक्रोन का हिस्सा बनकर यकृत में जाता है तथा वहां से शरीर के विभिन्न ऊतकों में बंट जाता है। यद्यपि शरीर के सभी ऊतकों में इस विटामिन की कुछ मात्रा होती है, परंतु मुख्य रूप से ये मांसपेशियों तथा वसा ऊतकों एडिपोज टिश्यू में संग्रहित होता है। कार्य हमारे शरीर में vitamin ई का मुख्य कार्य अन्य पदार्थों जैसे असंतृप्त वसा अम्लों unsaturated fatty acid, vitamin A तथा vitamin c को सुरक्षा प्रदान करना है। यह शरीर तथा भोजन दोनों में ही इन पदार्थों को नष्ट होने से रोकता है। चार दशमलव दो चार vitamin k। वनस्पतिजन्य खाद्य पदार्थों में हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, बंदगोभी, सलाद पत्ता आदि vitamin k के अच्छे स्रोत हैं। छोटी आंत में उपस्थित कुछ सहायक बैक्टीरिया भी vitamin k के निर्माण में सहायक होते हैं।
हमारी शारीरिक आवश्यकता का लगभग आधा भाग हमें छोटी आंत में उपस्थित बैक्टीरिया द्वारा प्राप्त होता है तथा शेष भाग हमें वानस्पतिक तथा पशुजन्य खाद्य पदार्थों से मिलता है। अवशोषण तथा संग्रह चूँकि विटामिन के वसा विलेय है, अतः इसके अवशोषण के लिए भी पित्तरस की आवश्यकता होती है। छोटी आंत के ऊपरी हिस्से में अवशोषण के बाद ये शरीर के विभिन्न ऊतकों में जाता है। विटामिन के बहुत थोड़ी मात्रा में शरीर में संग्रहित होता है तथा किसी भी विशेष अंग में इसकी मात्रा बहुत अधिक नहीं होती है। कार्य आपने यह तो देखा होगा कि अंगुली कट जाने पर क्या होता है। जी हाँ, रक्त बहने लगता है, परंतु कुछ समय बाद रक्त का बहना स्वयं ही बंद हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कुछ समय बाद रक्त का थक्का जम जाता है, जो घाव को बंद कर देता है। विटामिन के रक्त का थक्का जमाने में महत्वपूर्ण कार्य करता है, इसलिए इसको रक्तस्रावरोधी विटामिन, एंटीब्लीडिंग विटामिन कहते हैं। अब प्रश्न यह उठता है कि विटामिन के रक्त के जमने में किस प्रकार मदद करता है। विटामिन के प्रोथ्रोम्बिन नामक प्रोटीन के बनने में मदद करता है। ये प्रोथ्रोम्बिन रक्त जमने के लिए आवश्यक है। चार दशमलव तीन जल विलेय विटामिन। अभी आपने वसा विलेय विटामिनों के बारे में पढ़ा। आइए अब जल विलेय विटामिनों के बारे में जानकारी प्राप्त करें। विटामिन सी तथा बी समुदाय के विटामिनों को जल विलेय विटामिन कहा जाता है, क्योंकि ये जल में घुलनशील होते हैं। वसा विलेय विटामिनों के समान ये हमारे शरीर में अधिक मात्रा में संग्रहित नहीं किए जा सकते हैं। आवश्यकता से अधिक मात्रा शरीर में होने से यह विटामिन मूत्र द्वारा शरीर से निष्कासित हो जाते हैं। चार मार्च 2001 बी समुदाय के विटामिन जैसा कि आप नाम से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं, यह अनेक विटामिनों का समूह है जिनके कार्य समान है। बी समुदाय के अंतर्गत निम्नलिखित विटामिन आते हैं thiamine, B riboflavin, B niacin, folic अम्ल तथा विटामिन बी कोबालेमिन। ये सभी विटामिन सामान्यतः भोजन में एक साथ पाए जाते हैं। ये विटामिन सहएंजाइम, कोएंजाइम का कार्य करते हैं तथा कार्बोज, प्रोटीन व वसा के चयापचय में सहायक होते हैं। आप एंजाइम से तो भली भांति परिचित हैं, परंतु सहएंजाइम क्या होते हैं?
आइए समझें। सहएंजाइम वह रासायनिक पदार्थ है जो एंजाइम के प्रभावकारी कार्य करने में सहायता करते हैं। अतः उनको एंजाइम का सहायक कहा जाता है। सहएंजाइम की अनुपस्थिति में एंजाइम अपना कार्य नहीं कर पाते हैं। चित्र चार दशमलव तीन। आइए अब हम बी समुदाय के कुछ प्रमुख विटामिनों के खाद्य स्रोत, संग्रह तथा कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करें। चित्र चार। तीन एंजाइम और सहएंजाइम परस्पर मिलकर कार्य करते हैं। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। थायमीन या विटामिन बी, थायमीन या बी पशुजन्य तथा वनस्पतिजन्य खाद्य पदार्थों में व्यापक रूप से पाया जाता है। वसा, तेल तथा शर्करा के अतिरिक्त प्रत्येक खाद्य पदार्थ में ये विटामिन थोड़ी बहुत मात्रा में तो पाया ही जाता है। वनस्पतिजन्य खाद्य पदार्थ जैसे साबुत अनाज तथा साबुत दालें थायमीन के अच्छे स्रोत हैं। पशुजन्य खाद्य पदार्थों में चर्बी रहित मांस, लीन मीट, पोल्ट्री, पोल्ट्री व अंडे की जर्दी थायमीन के अच्छे स्रोत हैं। इस बात पर ध्यान दीजिए कि अनाज के संसाधन, प्रोसेसिंग से इनमें उपस्थित थायमीन की मात्रा में परिवर्तन आ जाता है। इस विषय में विस्तृत जानकारी नीचे उल्ल एक नई या एक में दी गई है। ये जानकारी थायमीन तक ही सीमित नहीं है, बल्कि अन्य जल विलेय विटामिनों से भी संबंधित है। उल्ल एक नई या एक संसाधन का पोषक मूल्य पर प्रभाव। अपने खाद्य पदार्थों के संसाधन के लिए हम बहुत सी विधियों का प्रयोग करते हैं। संसाधन में वास्तव में वे वर्टिकल बार सभी प्रक्रियाएँ आती हैं जिनसे खाद्य पदार्थ उत्पादन से लेकर उपयोग तक गुजरते हैं। इसका अर्थ है कि पकाने, वर्टिकल बार से पूर्व की तैयारी तथा पकाना भी संसाधन का ही रूप है। यहाँ हम संसाधन के कुछ विशिष्ट उदाहरणों के बारे वर्टिकल बार में पढ़ेंगे। गेहूँ का संसाधन, चावल का संसाधन, अंकुरण तथा खमीरीकरण की प्रक्रियाएँ। गेहूँ का संसाधना घर में गेहर दाने के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि इसके संसाधित पदार्थ जैसे साबुत गेहूँ का आटा, परिष्कृत आटा, मैदा तथा सूजी प्रयोग किए जाते हैं। अधिकांश थायमीन तथा अन्य बी विटामिन वर्टिकल बार गेहूँ की बाहरी परत या चोकर, भूसी तथा अंकुर की परत में पाए जाते हैं। खंड एक के चित्र दो पाँच को देखें। चोकरयुक्त आटे में चोकर का अधिकांश भाग तथा अंकुर की परत का कुछ भाग आ जाता है। अतः यह थायमीन के अच्छे स्रोत है और इन्हें साबुत अनाज भी कहते हैं।
मैदा तथा सूजी को परिष्कृत अनाज भी कहा जाता है। इनमें चोकर नहीं होता अतः इनमें थायमीन व अन्य बी समुदाय के विटामिन बहुत कम मात्रा में होते हैं। चावल का संसाधना पालिश किए गए चावल में भी विटामिन विशेषकर थायमीन बहुत कम मात्रा में होता है। वर्टिकल बार यहाँ पालिश से क्या तात्पर्य है, आइए देखें। धान का छिलका उतारने के लिए धान को या तो मशीनों से पीसा जाता है या फिर हाथ से कूटा जाता है। इसके बाद चावल के दानों को सफ़ेद व चमकदार बनाने के लिए और अधिक साफ किया जाता है। छिलका उतारने तथा पालिश करने के कारण चावल से काफ़ी मात्रा में थायमीन तथा अन्य बी विटामिन की हानि होती है। वर्टिकल बार चावल एक अन्य रूप में भी मिलता है जिसको सेला चावल कहते हैं। सेला चावल तैयार करने के लिए चावल को दो या तीन दिन के लिए पानी में भिगोया जाता है। इसके बाद या तो उबाला जाता है या भाप में पकाया जाता है तथा फिर चावल को सुखाया जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान चावल की बाहरी परत में उपस्थित विभिन्न पोषक वर्टिकल बार तत्व दाने के अंदर चले जाते हैं। इस प्रकार बाद की किसी भी प्रक्रिया में चावल की बाहरी परत में से थायमीन वर्टिकल बार व अन्य बी विटामिनों को हानि नहीं होती है। अंकुरण तथा खमीरीकरण साबुत अनाज व दालों के अंकुरण, स्प्राउटिंग व खमीरीकरण आई फर्मेंटेशन से इनमें vitamin c तथा बी समुदाय के विटामिनों की मात्रा काफ़ी बढ़ जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि अंकुरण बीजों या दानों को अंकुरित करने की प्रक्रिया है। इसके लिए पहले बीजों को पानी में भिगोते हैं तथा फिर उनको गीले कपड़े में बांधकर लगभग 24 घंटे के लिए गीला छोड़ दिया जाता है। चित्र चार दशमलव चार। आप साबुत दालों जैसे मूंग की दाल को अंकुरित कर सकते हैं और इसका उपयोग अंकुरित दाल का रायता, भरवा परांठे तथा सलाद के रूप में किया जा सकता है। चित्र चार दशमलव चार दानों, अनाज या साबुत दालों का अंकुरण। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें।
आइए अब खमीरीकरण के बारे में पढ़ें। खमीरीकरण उस विधि को कहते हैं जिसमें खाद्य पदार्थ को किसी द्रव्य के साथ मिलाकर रात भर के लिए उचित तापमान पर रखा जाता है, जिससे इस मिश्रण में कुछ लाभदायक बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं। ये बैक्टीरिया मिश्रण में कुछ वांछनीय रासायनिक परिवर्तन करते हैं। आप इन परिवर्तनों से भली भांति परिचित होंगे। खमीरीकरण से मिश्रण हल्का व देखने में फूला प्रतीत होता है तथा इसे आसानी से पचाया जा सकता है। आइए अब खमीरीकरण विधि से बनाए गए कुछ व्यंजनों के बारे में पढ़ें। इडली एक दक्षिण भारतीय व्यंजन है, जो कि चावल व उड़द की दाल के खमीरीकृत मिश्रण से बनाया जाता है।
जबकि ढोकला पश्चिम भारतीय, गुजरात व्यंजन है, जो दही और बेसन के खमीरीकृत मिश्रण से बनाया जाता है। शरीर में ग्रहण करने के पश्चात थायमीन का अवशोषण होता है तथा ये रक्त में प्रवेश करता है। शरीर में इसका उपयोग बहुत सी महत्वपूर्ण क्रियाओं के लिए होता है। आवश्यकता से अधिक थायमीन मूत्र द्वारा निष्कासित कर दिया जाता है। अब आप यह जानने के लिए इच्छुक होंगे कि थायमीन के मुख्य कार्य क्या है। कार्बोज के चयापचय में थायमीन की महत्वपूर्ण भूमिका है। आपको याद होगा आप पहले सह एंजाइम के बारे में पढ़ चुके हैं। थायमीन कार्बोज के चयापचय में प्रयोग होने वाले एक सह एंजाइम का हिस्सा है। यह सह एंजाइम ऊर्जा प्राप्ति के लिए ग्लूकोज के ज्वलन या ऑक्सीकरण में मदद करता है। राइबोफ्लेविन या बी। राइबोफ्लेविन या बी वानस्पतिक तथा पशुजन्य खाद्य पदार्थों में व्यापक रूप से पाया जाता है। दूध, कलेजी, गुर्दे, अंडा तथा हरी पत्तेदार सब्जियां राइबोफ्लेविन के कुछ अच्छे स्रोत है। साबुत अनाज व दालों में राइबोफ्लेविन कुछ मात्रा में पाया जाता है। इन पदार्थों का परिष्करण, रिफाइनिंग करने पर राइबोफ्लेविन की मात्रा और भी कम हो जाती है। परंतु अंकुरण तथा खमीरीकरण द्वारा साबुत अनाज व दालों में राइबोफ्लेविन व अन्य बी विटामिनों की मात्रा में काफ़ी बढ़ोतरी हो जाती है। एक औसत मिश्रित शाकाहारी भोजन जिसमें दूध, हरी पत्तेदार सब्जियां, साबुत दालें व अनाज, विशेषतः अंकुरित दालें व अनाज सम्मिलित हो, से हमारी राइबोफ्लेविन की आवश्यकता की पूर्ति आसानी से हो जाती है। मांसाहारी व्यक्तियों को पशुजन्य खाद्य पदार्थों से राइबोफ्लेविन प्राप्त हो सकता है। शरीर में ग्रहण करने के पश्चात राइबोफ्लेविन छोटी आंत के ऊपरी भाग में अवशोषित होकर रक्त में मिल जाता है तथा फिर विशेष कार्य करने के लिए रक्त द्वारा शरीर के विभिन्न ऊतकों तक ले जाया जाता है। अन्य जल विलेय विटामिन की भांति राइबोफ्लेविन की अतिरिक्त मात्रा मूत्र द्वारा निष्कासित हो जाती है। राइबोफ्लेविन का हमारे शरीर में क्या उपयोग है? राइबोफ्लेविन कार्बोज, वसा तथा प्रोटीन के चयापचय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। राइबोफ्लेविन दो विशिष्ट सहएंजाइम का भाग है, जो कार्बोज, वसा तथा प्रोटीन से ऊर्जा प्राप्ति में सहायता करते हैं। नियासिन नियासिन बी समुदाय के विटामिनों का एक अन्य सदस्य है। मांस, मछली, पोल्ट्री, अनाज, दालें, गिरीदार फल तथा तिलहन नियासिन के अच्छे स्रोत हैं। नियासिन की एक विशेषता यह है कि ये tryptophan T R Y P T O P H N नामक एमिनो एसिड से शरीर में निर्मित किया जा सकता है।
दूध ट्रिप्टोफान का एक बहुत अच्छा स्रोत है, पर इसमें नियासिन अधिक मात्रा में नहीं पाया जाता है। दूध के प्रोटीन में उपस्थित ट्रिप्टोफान शरीर में नियासिन में परिवर्तित किया जा सकता है। इस प्रकार दूध से काफ़ी मात्रा में नियासिन मिल जाता है। राइबोफ्लेविन की भांति नियासिन भी एक सहएंजाइम का भाग है, जो कि कार्बोज, वसा तथा प्रोटीन से ऊर्जा प्राप्ति में सहायता करता है। अतः नियासिन कार्बोज, वसा तथा प्रोटीन के चयापचय में सहायता करता है। फोलिक अम्ल भोजन में फोलिक अम्ल भी व्यापक रूप से पाया जाता है। हरी पत्तेदार सब्जियाँ तथा विशेष अंगों का मांस, जैसे कलेजी, गुर्दे आदि, फोलिक अम्ल के अच्छे स्रोत हैं। साबुत अनाज, दालें, अंडा, मुर्गी तथा दूध से बने खाद्य पदार्थ भी फोलिक अम्ल के अच्छे स्रोत हैं। अवशोषण के बाद फोलिक अम्ल विशेष कार्यों के लिए रक्त द्वारा विभिन्न ऊतकों में ले जाया जाता है। सामान्यतः कुछ मात्रा में फोलिक अम्ल शरीर में संग्रहित होता है। यकृत फोलिक अम्ल को संग्रह करने का मुख्य स्थान है। सामान्य परिस्थितियों में अगर हमारे भोजन में फोलिक अम्ल की कमी होती है तो शरीर में फोलिक अम्ल का संग्रह काफ़ी महीनों तक शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त होता है। फोलिक अम्ल रक्त निर्माण में महत्वपूर्ण कार्य करता है। आपको शायद मालूम हो कि रक्त के दो भाग होते हैं, रक्त कोशिकाएँ तथा द्रव्य भाग। रक्त कोशिकाएँ तीन प्रकार की होती हैं, लाल रुधिर कणिका, रेड ब्लड सेल्स, श्वेत रुधिर कणिका, व्हाइट ब्लड सेल्स और बिंबाणु, प्लेटलेट्स। फोलिक अम्ल लाल रुधिर कणिका के उचित विकास के लिए आवश्यक है। विटामिन बी बारह या कोबालेमिन विटामिन बी या कोबालेमिन केवल पशुजन्य खाद्य पदार्थों में ही पाया जाता है। कलेजी, गुर्दे, दूध, अंडे तथा समुद्री खाद्य पदार्थ, झींगा, महाचिंगट, केकड़ा, विटामिन बी बारह के अच्छे स्रोत हैं। वानस्पतिक खाद्य पदार्थों में विटामिन बी बारह नहीं पाया जाता है, परंतु आंत में कुछ सहायक बैक्टीरिया द्वारा भी विटामिन बी बारह बनाया जाता है। विटामिन बी बारह का अवशोषण एक विशेष रासायनिक पदार्थ की उपस्थिति में हो सकता है, जिसे आंतरकारक इंट्रिंसिक फैक्टर कहते हैं। ये पदार्थ आमाशय की कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। शरीर में ग्रहण किया गया विटामिन बी बारह ही इस आंतरकारक के साथ मिलने के पश्चात छोटी आंत द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। छोटी आंत में उपस्थित बैक्टीरिया भी विटामिन बी बारह बनाते हैं। आपको यह तो मालूम ही है कि विटामिन बी बारह बिना आंतरकारक के अवशोषित नहीं हो सकता। आंतरकारक आमाशय में पाया जाता है, अतः बैक्टीरिया द्वारा उत्पन्न विटामिन बी बारह मल द्वारा शरीर से निष्कासित कर दिया जाता है।
हमारे शरीर को विटामिन बी बारह की आवश्यकता बहुत कम होती है। पशुजन्य खाद्य पदार्थ जैसे दूध की थोड़ी सी भी मात्रा के सेवन से हमारी विटामिन बी बारह की आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है। हमारे शरीर में पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र तथा अस्थिमज्जा के सुचारू रूप से कार्य करने के लिए विटामिन बी बारह आवश्यक है। फोलिक अम्ल की तरह विटामिन बी बारह भी अस्थि मज्जा के लाल रुधिर कणिकाओं के निर्माण के लिए उपयोग में लाया जाता है। बोध प्रश्न तीन। एक, सह एंजाइम क्या होते हैं? दो, बी समुदाय के कौन से विटामिन रक्त निर्माण में सहायता करते हैं? 4.3.2 vitamin C. Vitamin C या एस्कॉर्बिक अम्ल को fresh food fresh food vitamin भी कहा जाता है, क्योंकि ताजे फलों व सब्जियों में इसकी काफ़ी अधिक मात्रा होती है। चित्र चार। अंश। ताजे खट्टे फल, सिट्रस फ्रूट्स, जैसे संतरा, मौसम्बी, नींबू, अन्य फल व सब्जियाँ जैसे अमरूद, सेब, आंवला, पपीता, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, टमाटर, हरी मिर्च तथा शिमला मिर्च विटामिन सी के कुछ अच्छे स्रोत हैं। जड़ वाली सब्जियाँ जैसे आलू, शकरकंदी आदि में भी कुछ मात्रा में विटामिन सी होता है। इन खाद्य पदार्थों का अधिक मात्रा में सेवन करने से विटामिन सी प्राप्त हो सकता है। अन्य खाद्य पदार्थ जैसे अनाज व दालों में विटामिन सी न के बराबर होता है, परंतु अंकुरण व खमीरीकरण द्वारा इनमें विटामिन सी की मात्रा बढ़ाई जा सकती है। पशुजन्य खाद्य पदार्थों जैसे मछली, मांस, दरिद्र, पोल्ट्री तथा अंडों में विटामिन सी की मात्रा बहुत कम होती है। चित्र 4.5 चित्र चार। पाँच विटामिन सी एक फ्रेश फूड विटामिन है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। आंवला, अमरूद जैसे फल तथा हरी पत्तेदार सब्जियां व हरी मिर्च विटामिन सी के सस्ते स्रोत हैं। इनमें आंवला सबसे सस्ता व अच्छा स्रोत है। इसमें हमें महंगे खट्टे रसदार फलों, सिट्रस फ्रूट्स जैसे संतरा, मौसम्बी आदि की तुलना में 20 गुना या उससे भी अधिक विटामिन सी प्राप्त होता है। शरीर में एस्कॉर्बिक अम्ल शीघ्र अवशोषित हो जाता है तथा फिर शरीर के विभिन्न ऊतकों में बट जाता है। कुछ अंगों तथा ग्रंथियों जैसे तिल्ली, स्प्लीन, अस्थि मज्जा, बोन मैरो, यकृत, लीवर, अग्नाशय, पैनक्रियास तथा आंख के रेटिना में विटामिन सी सबसे अधिक संकेंद्रित होता है।
कार्य क्या आप जानते हैं कि विटामिन सी घाव भरने में सहायक होता है? लौह तत्व, एक खनिज लवण जो रक्त निर्माण के लिए आवश्यक है, के अवशोषण में सहायता करता है। चोट, संक्रमण व तनावपूर्ण परिस्थितियों को नियंत्रित करने में मदद करता है। भोजन व शरीर में उपस्थित कुछ पदार्थों को नष्ट होने से रोकता है। ये विटामिन सी के कुछ मुख्य कार्य हैं। इनके बारे में क्या आप और अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहेंगे? तो आइए उपर्युक्त कार्यों के बारे में विस्तार पूर्वक पढ़ें। एक, घाव व चोट के भरने का कार्य विटामिन सी एक विशेष प्रकार के प्रोटीन जिसको collagen C O L L A G E N कहते हैं, के निर्माण के लिए आवश्यक है। घाव व चोट पर कोलेजन का निर्माण घाव को जल्द भरने में मदद करता है। कोलेजन संयोजी ऊतकों, कनेक्टिव टिश्यू में पाया जाता है। यह ऊतक विभिन्न ऊतकों को आपस में ठीक उसी प्रकार जोड़ते हैं जिस प्रकार सीमेंट ईंटों को जोड़ता है। कोलेजन रक्तवाहिकाओं, ब्लड वेसल्स को सुदृढ़ बनाता है। भोजन में विटामिन सी की कमी होने पर रक्तवाहिकाएं कमजोर हो जाती हैं, जिससे वो आसानी के फट सकती हैं। दो, तनाव से मुक्त करने का कार्य है। एस्कॉर्बिक अम्ल अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रेनल ग्लैंड से एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्राइन तथा नॉरएपिनेफ्रिन, NOREPINEPHRINE नामक दो हार्मोनों के स्रावित होने के लिए आवश्यक है। ये हार्मोन शरीर को तनावपूर्ण परिस्थितियों जैसे प्रतिदिन के जीवन के तनाव, संक्रमण, चोट तथा बीमारियों के तनाव से निपटने में मदद करते हैं। तीन, लौह तत्व के अवशोषण में सहायता का कार्य लौह तत्व लाल रुधिर कणिका का मुख्य अवयव है। विटामिन सी लौह तत्व को उसके अवशोषित रूप में बदलकर उसके अवशोषण में सहायता करता है। चार, कुछ आवश्यक पदार्थों को नष्ट होने से बचाने का कार्य vitamin e की भांति विटामिन सी भी कुछ पदार्थों जैसे vitamin a तथा असंतृप्त वसा अम्लों, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स को नष्ट होने से बचाता है। बोध प्रश्न चार। एक, निम्नलिखित के कारण बताइए। आई, चोकरयुक्त आटे की तुलना में परिष्कृत आटे जैसे मैदा व सूजी, पायमीन कम होता है। टू, दूध नियासिन की आवश्यकता को पूरा करने में मदद करता है। थ्री, एस्कॉर्बिक अम्ल को फ्रेश food विटामिन कहा जाता है। फोर, भोजन में थायमीन की कमी से कार्बोज के चयापचय में रुकावट आती है।
आप सुन रहे ऑडियो लर्न IGNOU को। 4.4 सारांश। विटामिन वह कार्बनिक यौगिक है, कार्बोज, वसा व प्रोटीन के अतिरिक्त, जिनकी शरीर को कम मात्रा में आवश्यकता होती है। विटामिनों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, वसा विलेय तथा जल विलेय विटामिन। विटामिन के महत्वपूर्ण कार्य तथा खाद्य स्रोत क्रमशः तालिका 4.1 तथा 4.2 में सारांश में दिए गए हैं। तालिका 4.1 वसा विलेय विटामिनों का सारांश। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। 4.5 शब्दावली। बीटा कैरोटीन, पौधों में उपस्थित वसा में घुलनशील कैरोटीनॉइड वर्णक जो कि vitamin a का पूर्वगामी रूप है। सह एंजाइम, वह विशेष पदार्थ जो कुछ एंजाइमों के सुचारू रूप से कार्य करने के लिए आवश्यक है। इन्हें एंजाइमों का सहायक भी कहा जाता है। संसाधन, प्रोसेसिंग, खेतों से घर तक लाने में कच्चे खाद्य पदार्थों पर की जाने वाली प्रक्रियाएं तथा उन्हें पकाने और तैयार करने की प्रक्रियाएं। परिष्करण, रिफाइनिंग। साबुत अनाज या दालों की बाहरी परत को उतारने की प्रक्रिया। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।